हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? डाउटनट लाइव में आपका स्वागत है। मैं हूं ज्योति यादव और हम पढ़ रहे थे बच्चों how do organisms reproduce, right. तो इस चैप्टर में हमने एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कंप्लीट कर लिया है और हमारे पास आने वाले हैं क्वेश्चंस। तो उससे पहले हम पढ़ लेंगे वेजिटेटिव प्रोपगेशन, राइट। उसके बाद हम करेंगे क्वेश्चंस। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। आपका जो रिवीजन कोर्स है क्लास टेंथ का फिफ्टींथ फैब से शुरू हो चुका है बच्चों, ठीक है, जिसमें आपके पास वन थर्टी आवर का पावर पैक सेशन है, टू थाउजेंड प्लस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, टॉप टीचर्स हैं जो पढ़ाएंगे आपको, टीचर्स के notes, लाइव इंटरेक्शन, गाइडेंस सब कुछ आपको मिलेगा। और ये फैकल्टीज़ हैं जो आपको पढ़ाने वाली हैं। कोर्स की फ़ी है आपकी ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, जिसमें physics, chemistry, biology, maths and English complete कराई जाएगी। और जो आप अगर कूपन कोड लगाते हैं मार्क्स नाइन्टी, तो जो आपकी फ़ीस है कितनी, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, वो जाती है टू थाउजेंड ओनली, राइट। अगर आपको इस कोर्स के बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और आप क्या क्लास टेंथ बोर्ड ज्वाइन करना चाहते हैं तो जल्दी से मुझे बता दीजिए, फिर हम क्लास शुरू करेंगे। चलिए बच्चों, हमें वेजिटेटिव प्रोपगेशन पढ़ना है। वेजिटेटिव प्रोपगेशन में क्या होता है कि जिसमें ना एसेक्सुअल है ना सेक्सुअल है, जिसमें हम किसी भी प्लांट का कोई पार्ट जैसे रूट हो गया, स्टेम हो गई, लीफ हो गई, उसको कट करके कहीं पे ग्रो करा देते हैं और प्लांट ग्रो कर जाता है। जैसे आपने कभी किया है कि नहीं किया बचपन में, बचपन में ही हो वैसे तो आप लोग, आप अभी भी, कि जो जैसे रोज़ का प्लांट हो गया या कोई और प्लांट हो गया, हम उसकी थोड़ी सी टहनी काट के लाते हैं और उसको ग्रो करा देते हैं, इजंट इट, ऐसा होता है। लेकिन आप लोगों ने शायद नहीं किया होगा, हम लोग करते थे। तो उसमें क्या है कि प्लांट की छोटी सी टहनी लाके कट करके आपने लगा दी, this is called vegetative propagation. तो इसमें देखो आपकी एनसीईआरटी क्या कह रही है, there are many plants in which parts like the root, stem, leaf develop into new plants. पहला पॉइंट सही है, मैंने यही बोला था, रूट, स्टेम, लीफ से नया प्लांट ग्रो कराना है under appropriate conditions. Unlike in most animals, plants can indeed use such a mode for reproduction. This property of vegetative propagation is used in methods such as layering, grafting to grow many plants like sugarcane, rose or grapes for agriculture purpose. इसमें कुछ नहीं कह रहा ये यहाँ तक, सिर्फ एक लाइन कही है इसने कि हम जो रूट हैं, the root, stem and leaves develop into new plants.
develop into new plants. और हम किसके लिए, ग्राफ्टिंग के लिए किसकी क्या ग्रो करने हैं, टू ग्रो क्या ग्रो करते हैं, शुगर केन, रोजेस और ग्रेप्स। ठीक है, plant raised by vegetative propagation can bear flowers and fruit earlier than the those produced from seeds. जो प्लांट हम किससे प्रोड्यूस करते हैं, सीड से प्रोड्यूस करते हैं, उससे पहले जो वेजिटेटिव प्रोपगेशन से करते हैं वो पहले फ्लावर और फ्रूट देते हैं। Such method also make possible the propagation of plant such as banana, orange, rose, jasmine that have lost the capacity to produce seeds. ये मेथड किसमें यूज होगा, जो प्लांट्स कैपेसिटी लूज कर चुके हैं किसकी, सीड प्रोड्यूस करने की, जैसे रोज होता है, जैस्मिन होता है, बनाना और ऑरेंज। क्या क्या होता है, banana, orange, rose and jasmine होता है, जो लॉस कर चुके हैं किस चीज़ की कैपेसिटी, सीड प्रोड्यूस करने की। Another, another advantage of vegetative propagation is that all plant produce are genetically similar. जितने भी प्लांट हैं वो क्या प्रोड्यूस करेंगे, genetic similar enough to the parent plant to have all its characteristics. देखो ये इंपॉर्टेंट लाइन है, यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक। देखो बच्चों ये क्या कहना चाह रहा है वो सुनो। ये ये कहना चाह रहा है कि अगर, ये कहना चाह रहा है कि अगर कोई प्लांट है जो सीड से प्रोड्यूस हो रहा है लेकिन उसकी कैपेसिटी ख़त्म हो गई है अब सीड प्रोड्यूस करने की, मतलब अब REPRODUCE करने की, एक एज हो गई ना, बुढ़ा हो गया है प्लांट, तो लेकिन हमें तो और प्लांट चाहिए। हम क्या करेंगे, उसकी कोई भी टहनी लेंगे, कोई भी ब्रांच लेंगे, स्टेम की ले लो, रूट की ले लो, लीफ की ले लो, टहनी कोई भी ब्रांच ले लो, उसको हमने ग्रो करवाएँगे। उसको ग्रो करवा रहे हैं तो वो प्लांट बनेगा। तो क्या वो जो प्लांट है वो जेनेटिकली, वो जो प्लांट है वो जेनेटिकली अपने पेरेंट से मैच करेगा कि नहीं करेगा, बताओ। ऑरेंज की आपने एक लीफ ली, ऑरेंज प्लांट है, ऑरेंज प्लांट की आपने एक, अ, स्टेम ले लिया या उसका लीफ ले लिया, उसको आपने लीफ नहीं, सॉरी लीफ की जो ब्रांचेज होती हैं उनको लेना है, सिर्फ पत्ते लेके उगाने ले बैठ जाओ कभी, वो नहीं उगेंगे, ठीक है। तो वो आपने ग्रो करवा रहे हैं, आप ग्रो करवा रहे हो तो क्या वो उसी प्लांट के जैसा होगा, ऑरेंज के जैसा ही ग्रो करेगा ना? अरे उसी का तो पार्ट आपने ग्रो करवाया तो उसी जैसा ग्रो करेगा, वेरी सिंपल। तो ये बात है इन प्लांट्स में कि सिमिलर क्या है, सिमिलरिटी के हिसाब से वो ग्रो करते हैं। क्लियर है इतनी बात? आगे चलूं मैं? चलिए देखो, अनदर एडवांटेज ऑफ वेजिटेटिव, मतलब ये देखो तुम एग्जाम्पल देखो, सपोज ये प्लांट है, ठीक है, ये इसकी ब्रांच है और मैंने यहाँ पे लीफ लगा दी, मैंने क्या किया कि मुझे प्लांट उगाना है तो मैंने ये छोटा सा पार्ट ले लिया, टहनी भी चली जाएगी, छोटा सा प्लांट लिया, ये मिट्टी थी और इसमें लगा दिया। Over the period of time ये क्या कर जाएगा, ग्रो कर जाएगा। इसमें छोटा छोटा ये फूटना शुरू हो जाएगा। जैसे प्लांट में थोड़ी थोड़ी ग्रोथ आ जाती है ना, वैसे इसमें ग्रोथ आनी शुरू हो जाएगी, वैसी ग्रोथ आनी इसमें शुरू हो जाएगी, ऐसे। ऐसे ग्रोथ आनी शुरू हो जाएगी और ये प्लांट ग्रो कर जाएगा। तो क्या इसी का पार्ट हमने लिया था, ये वाला इसी का पार्ट लिया था, तो मतलब इसके जैसा ही ग्रो करेगा, सही बात है। तो ये प्लांट जेनेटिकली क्या रहेंगे बच्चों, जेनेटिकली सिमिलर। देखो आगे, देखो ये एक ब्रायोफिलम की लीफ दे रखी है। ब्रायोफिलम एक प्लांट है जिसकी लीफ दे रखी है। इस लीफ में देखो इसके ये नोड बने हुए हैं। ये जो लीफ है ना, एक तो स्मूथ लीफ होती है ऐसे, ठीक है, एक होती है ऐसे, बचपन में बनाते होगे ऐसे। तो ये वाला जो पोर्शन है ना जहाँ मैं डॉट बना रही हूँ दूसरे कलर से, देखना ध्यान से, ये जो डॉटेड एरिया है ये वाला, दिस इज कॉल्ड बड। क्या? बड। इस बड से क्या ओरिजिनेट हो रहा है? इस बड से ओरिजिनेट हो रहा है लीफ, लीफ ऐसे, लीफ ऐसे लीफ अराइज हो रहे हैं। ये क्या है बच्चों कि लीफ की जो नॉचेस हैं यहाँ पे बड प्रेजेंट है, ये बड्स अराइज हो रहे हैं यहाँ पे, यहाँ पे ओरिजिनेट हो रहे हैं। ये बड्स यहाँ से अराइज हो रहे हैं, बड से लीफ अराइज हो रही है। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? देखो ओरिजिनेट हो रहे हैं। ये क्या कह रहा है कि आपका मतलब सिंपली वेजिटेटिव प्रोपेगेशन का मतलब समझो बच्चों, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन ये कहता है कि उसी के किसी पार्ट से सीड का यूज ना करके सीड का यूज ना करके, आपको सीड का यूज नहीं करना है, उसके अलावा उसके किसी भी पार्ट से, किसी भी पार्ट से अगर कोई प्लांट आप ग्रो करा सकते हो, दैट इज वेजिटेटिव प्रोपगेशन। मतलब वेजिटेटिव पार्ट जो REPRODUCE नहीं करते हैं। वेजिटेटिव पार्ट कौन से है? फ्लावर को छोड़ के सारे वेजिटेटिव होते हैं, क्योंकि वो सेक्सुअल पार्ट होता है, फ्लावर में रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है, वो भी आपके सिलेबस में दे रखा है तो वो हम पढ़ेंगे। लेकिन वेजिटेटिव का मतलब जो ऑर्गन, जो ऑर्गन रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करता है, which is called vegetative part, which is vegetative organ, right. लेकिन, लेकिन उसके अलावा अगर फ्लावर है एक इकलौता जो सेक्सुअल REPRODUCE करता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जिसमें होता है, वो पार्ट किसमें हेल्प करता है? रिप्रोडक्शन में। किसमें हेल्प करता है? रिप्रोडक्शन में, राइट। क्लियर है इतनी बात? चलिए, तो अभी क्या है आपके पास बच्चों, अभी आपके पास इसमें क्या दे रखा है, देखो ब्रायोफिलम है और इधर आपका क्या दे रखा है, ये देखो यहाँ पे इन्होंने बोला कि ऑरेंज, रोज और ग्रेप्स जो हैं इन सब में भी यही चीज़ प्रेजेंट होता है। तो आपको वेजिटेटिव प्रोपिगेशन से तीन चार चीज़ें लिखनी है, मैं लिख के दे देती हूँ यहाँ पे। वेजिटेटिव प्रोपिगेशन, पहला पॉइंट, वेजिटेटिव प्रोपिगेशन का मतलब क्या है? दे ग्रो दोज पार्ट। आप पहले तो ये लिखो कि वेजिटेटिव का मतलब क्या है। Those part which does not involve in, does not involve in reproduction, sexual reproduction is known as vegetative organs या vegetative part. पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या है? व्हेन, मैं उसका एक्सट्रैक्ट बता रही हूँ तुम्हारी एनसीईआरटी में जो लिखा हुआ है उसका। When we take stem और, uh, root and leaf, we can take लिख सकते हैं, वी कैन टेक। आगे देखो इसमें क्या लिखना है, we can take stem, root and leaf for the vegetative propagation Second point, third point लिखो, दोज प्लांट्स या those part, those plants are produced by vegetative propagation, vegetative propagation are genetically similar to, किसके सिमिलर होंगे? Genetic similar to original plant. ठीक है, अब आगे क्या लिखना है आपको? एग्जाम्पल्स मैं यहाँ लिख देती हूँ उसके। रोज में होता है, ग्रेप्स में होता है, ऑरेंज में होता है, ठीक है, ये सब आप लिख दोगे। और ब्रायोफिलम, ये आपके एग्जाम्पल दे रखा है तो पूछ सकते हैं पेपर में, ब्रायो, ब्रायोफिलम बर्ड्स में ये एग्जाम्पल्स हैं। इसकी बर्ड्स नोचेस से क्या राइज हो जाएंगे? लीफ ओरिजिनेट हो जाएंगे। देखो ऐसे ये बर्ड्स है, देखो इसमें लिखा हुआ है similarly bud produce in the notches along the leaf. ये नॉचेस हैं, ये वाली margin of bryophyllum fall on the soil and develop into a new plant. ये लाइन अंडरलाइन कर लेना, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो ब्रायोफिलम से एक नंबर में आपसे पूछ सकता है कि क्या होता है, तो आपको एज इट इज ये लाइन लिखनी है। जो बड प्रोड्यूस होते हैं नॉचेस पे in the leaf margin fall on the soil and develop into the new plants, ये हमें बताना है। आगे देखो, ये स्क्रीनशॉट लेना है तो ले लो बच्चों, मैं थोड़ा और हिल जाती हूँ, इधर हो जाती हूँ जल्दी से, फिर मैं आगे चलती हूँ। जल्दी से स्क्रीनशॉट लेना है या किसी को लिखना है तो लिख लीजिए, मैं आगे चल रही हूँ। आगे देखिए, आ, ये है टिश्यू कल्चर क्या होता है, ये इसका भी स्क्रीनशॉट लेना ले लीजिए। किसके एग्जाम्पल्स हैं ये? वेजिटेटिव के, वेजिटेटिव प्रोपगेशन। चलिए मैं आगे चल रही हूँ। अब टिश्यू कल्चर क्या होता है, किसी को पता है कि टिश्यू कल्चर क्या होता है? देखो क्या होता है टिश्यू कल्चर में। अभी तक मैं क्या बता रही थी आपको, अभी तक मैं आपको ये बता रही थी बच्चों कि हमने कोई पार्ट लिया और उसको ग्रो करा दिया। अब यहाँ पे क्या करते हैं हम, एक नया प्लांट ग्रो कराना है, न्यू प्लांट ग्रो कराना है।
एक नया प्लांट ग्रो कराना है और इसको हम क्या करेंगे, जैसे अभी तक जो हम पढ़ रहे थे वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में हमने क्या लिया, रूट का पार्ट ले लिया, स्टेम का पार्ट ले लिया, लीफ का पार्ट ले लिया, whatever we want we will take, ठीक है, हम ले लेंगे। उसके बाद हमने क्या किया, उसको हमने उसको क्या किया, सॉइल में रखा था, उसको फर्टिलाइजर्स दिए, सॉइल में ग्रो कराया, ग्रो कर गया था। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे होता है कि आपको कोई नया प्लांट बनाना है, उसको आप एक आर्टिफिशियली मीडियम प्रोवाइड करोगे। वो तो नेचुरल मीडियम था कि आपने कोई पार्ट लिया और उसको अर्थ में, सॉइल में आपने लगा दिया, सॉइल में लगा दिया, उसमें पानी दे दिया, खाद दे दिया, फर्टिलाइजर सब कुछ दे दिया, वो ग्रो कर जाएगा। यहाँ पे आपको आर्टिफिशियल मीडियम प्रोवाइड करना है to grow a new plant, to grow a new plant. Artificial medium क्या होता है? आर्टिफिशियली मतलब आप जो न्यूट्रिशंस होते हैं वो एक मीडियम में, जैसे मैं आपको बोलूँ नेचुरली अगर कोई प्लांट है तो कमरे के बंद के अंदर नहीं ग्रो कर सकता, एक टेबल पे ग्रो नहीं कर सकता, क्योंकि उसको रूट्स डेवलप होने के लिए सॉइल चाहिए होती है। लेकिन जब आप टिश्यू कल्चर करते हो तो एक लैब में, लैब में कंडीशंस प्रोवाइड करके उसको ग्रो कराया जाता है। तो अब देखो आपका टिश्यू कल्चर क्या कह रहा है। इन टिश्यू कल्चर क्वेश्चन आता है इस पे, new plants are grown by removing tissues, new plants are grown by removing tissues, tissues remove कर दिया, और separating cells from the growing part of a plant, growing tip of a plant उससे हमने सेपरेट कर दिए। The cells are then placed in a artificial medium, artificial medium में हमने रख दिया, where they divide rapidly to form a small group of cell. ये यहाँ पे सपोज हमने एक सेल रखी थी, ये डिवाइड करके बहुत सारी सेल्स बना लेगी, और इसको small group of cells, group of cells को क्या बोलोगे, callus. The callus is transferred to another medium and containing hormones for growth and differentiation. अब growth and differentiation क्या होता है? एनसीईआरटी में कोई लाइन दे रखी है, कोई वर्ड दे रखा है बच्चों, उस पर क्वेश्चन बन जाता है, ध्यान रखना हमेशा। आगे इलेवन ट्वेल्थ भी करोगे तो ऐसा नहीं है कि ऐसे छोड़ रखा छोड़ देते हैं, नहीं, एनसीईआरटी के हर एक वर्ड का मीनिंग होता है। ये देखो एक छोटी सी सेल थी, हमने इसको क्या दिया, आर्टिफिशियल मीडियम दिया, मीडियम देके इसने बहुत सारी सेल्स बना ली, ग्रुप बना लिया। अब इसने बोला कि अब हम इसको एक ऐसी जगह ट्रांसफर करेंगे, यहाँ से ये छोटा ऐसा था ना, ये सेल्स हैं बहुत सारी, मान लीजिए हमने इसको एक ऐसी जगह पे ट्रांसफर कर दिया, सपोज ये बीकर है, इसमें हॉर्मोन्स हैं, क्या प्रेजेंट है, हॉर्मोन्स प्रेजेंट है, ऐसे हार्मोन प्रेजेंट है। हार्मोन वही ग्रोथ हार्मोन जो मैंने आपको बताए थे, प्लांट ग्रोथ हार्मोन्स बताए थे ना, जो टॉल हाइट बढ़ा देगा, डॉर्फिज्म, ये सब। इसमें हमने इसको रख दिया, इसमें हमने इसको रख दिया ऐसे, अब ग्रोथ एंड डिफरेंशिएशन का मतलब क्या है? ग्रोथ एंड डिफरेंशिएशन का मतलब है कि इससे ना प्लांट अराइज होना शुरू हो जाएगा, मतलब इसकी लीफ, इसका स्टेम सब बनना शुरू हो जाएगा। वो ग्रोथ भी हो रही है, हाइट भी बढ़ रही है। और डिफरेंशिएशन का मतलब है, डिफरेंशिएट का मतलब है डिफरेंशिएट होना किसमें, प्लांट ऑर्गन्स में। डिफरेंशिएट इनटू मतलब पार्ट्स सेपरेट होना। अभी तक सारे इस एक कैलस में प्रेजेंट थे, इसको कैलस बोलते हैं, ग्रुप ऑफ टिश्यूज है ये, ग्रुप ऑफ सेल्स हैं, कैलस बोलते हैं इसको। इस कैलस में थे सब कुछ, लेकिन धीरे धीरे हाथ बने, पैर बने। जैसे अगर ह्यूमन की बात करें और प्लांट की बात करें तो प्लांट की लीफ, स्टेम, रूट्स ये सब बनेंगे, ठीक है। Differentiation, differentiate into leaf, stem, root. जब क्या होगा, दे फॉर्म सेपरेट ऑर्गन, ऐसे लिख सकते हो, दे फॉर्म सेपरेट ऑर्गन। समझ में आई इतनी बात? ये प्लांट डिफरेंशिएट, ग्रोथ हो रही है यहाँ पे और डिफरेंशिएट हो रहा है, ग्रोथ एंड डिफरेंशिएशन। देखो मैं फिर से तुम्हें बता रही हूँ इसमें क्या चीज़ होती है। क्या टिश्यू कल्चर में टिश्यू मीनिंग क्या कह रहा है वर्ड का, टिश्यू मतलब ग्रुप ऑफ सेल्स, कल्चर मतलब उसको मीडियम प्रोवाइड करके एक आर्टिफिशियली, एक तो नेचर में प्रेजेंट होते हैं, नेचुरल नहीं देने हमें, नेचुरल नहीं देने, हम आर्टिफिशियली इसको प्रोवाइड करते हैं, दिस इज कॉल्ड कल्चर। हमने क्या किया है कि टिश्यू लिया, टिश्यू को मतलब एक ग्रुप ऑफ सेल्स को हमने ग्रो कराया, उसको बोलते हैं हम कैलस। कैलस में क्या किया हमने, ये कैलस है, callus is a small group of cells या <clears throat> small group of small group of tissues. तो हमने ये चीज़ कंडीशन बनाई। इस कंडीशन के बाद क्या हो गया, इसके बाद बच्चों हमने क्या किया कि इसको हार्मोन दिया। अब आपने, अ, हेरिडिटी में ये चीज़ पढ़ी है कि अगर आप हार्मोन प्रोवाइड करते हो तो उसकी हाइट बढ़ जाती थी, प्लांट की हाइट बढ़ जाती थी। मैंने आपको बात बताई थी, जीन है, जीन से प्रोटीन बनता है, प्रोटीन से फिर एंजाइम बनेगा, एंजाइम से हार्मोन रेगुलेट होगा और प्लांट ग्रो करेगा। ये चीज़ मैंने आपको बताई थी। तो वही हार्मोन है यहाँ पे, ग्रोथ हार्मोन मान लो तुम, ये ग्रोथ हार्मोन दिया हमने। तो ये जो कैलस था जिसमें बहुत सारी सेल्स प्रेजेंट थी, इन्होंने धीरे धीरे खुद को डिफरेंशिएट आउट करना, मतलब अपने आप को सेपरेट करना डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन में शुरू कर दिया, ठीक है। और ग्रोथ भी होने लगी, हाइट भी बढ़ रही है, ठीक है। ऐसे समझ में आई बात?
ओके, तो ये सब किसमें होता है? डिफरेंशिएशन। और दूसरी चीज क्या है? ग्रोथ एंड डिफरेंशिएशन। आगे देखो, The plantlets are then placed in the soil so, so that they can grow into mature plants. Using tissue culture, uh, many plants can be grown from one parent in disease-free conditions. These technique is commonly used for ornamental plants. अब देखो क्या बोल रहा है ये, जब ये प्लांट डिफरेंशिएट हो जाएगा, ये प्लांट डिफरेंशिएट हो जाएगा, मैं ये रब कर दूं, देखो जब ये प्लांट डिफरेंशिएट हो जाएगा, ये प्लांट डिफरेंशिएट हो गया, ये प्लांट डिफरेंशिएट होके मतलब इतना ग्रो कर गया, इसमें रूट स्टेम लीफ सब बननी शुरू हो गई। अब हम इसको जो हमारा खेत था, जो सॉयल थी, एग्रीकल्चर जहाँ करते थे, वहाँ पे हमने इसको ग्रो करा दिया। ऐसे बहुत सारे प्लांट्स बनाए थे हमने, प्लांटलेट्स बोलते हैं इनको। ये जो ग्रो किया इसको बोलते हैं प्लांटलेट्स। प्लांटलेट्स क्या होते हैं? प्लांटलेट क्या होता है? पौध सुनिए आपने कि एक छोटा सा, जैसे राइस की खेती देखी है, क्या करते हैं राइस की खेती में कि एक कोने पे ले जाके बहुत सारे छोटे छोटे इतने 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 प्लांट्स ग्रो करा लेते हैं, फिर उनको उठा के पूरे खेत में ऐसे स्प्रेड कर देते हैं। ये चीज़ आपने देखी होगी, डेफिनेटली देखी होगी, जिसने राइस के प्लांट्स के, राइस के जिस टाइम पे राइस को बोया जाता है उस टाइम की स्टेज आपने देखी होगी, डेफिनेटली देखी होगी। उनको एक पर्टिकुलर एरिया में, छोटी सी जगह में, खेत में एक छोटी सी जगह में ग्रो कराया जाता है। फिर क्या करते हैं कि उस सबको उठा के एक एक करके, एक एक करके पूरे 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 खेत में स्प्रेड कर देते हैं। वैसे ही टिश्यू कल्चर में क्या होता है, जब टिश्यू से ये प्लांट इतना ग्रो कर दिया, वहां पे एक कंडीशन डिफरेंट है। जब तुम राइस के प्लांट्स देखते हो तो वहां पे बच्चों वो हम नेचुरली ग्रो करा रहे हैं, this is not tissue culture, right. वो टिश्यू कल्चर नहीं है कि जब हम उसको एक जगह पे ग्रो करा रहे हैं। लेकिन जब आप बात करते हो किसकी, टिश्यू कल्चर की, तो हम एक मीडियम प्रोवाइड करते हैं आर्टिफिशियली। मीडियम का मतलब क्या है कि जो उसकी रिक्वायरमेंट्स है वो चीज़ें हम उसको देते हैं आर्टिफिशियली, राइट। आर्टिफिशियली हमने उसको प्रोवाइड कर दिया, प्रोवाइड करने के बाद वो ग्रो कर गया, वेरी सिंपल। ग्रो करके हमने ये पौध बना ली, पौध बोलते हैं ना इनको, प्लांटलेट्स को पौध ही बोलते हैं, जो हम किसकी बनाते हैं बताओ, राइस की बनाते हैं ना। ऐसे ही हमने इनको आर्टिफिशियली बना लिया और अब हम इनको खेत में डाल देंगे जिससे पूरे प्लांट ग्रो कर जाएंगे। आगे चलो, स्पोर फॉर्मेशन। स्पोर फॉर्मेशन क्या होती है किसको पता है? स्पोर फॉर्मेशन क्या होती है किसको पता है?
फंजाई पता है आपको, बैक्टीरिया पता है एक आपको, एक फंजाई पता है, एक प्लांट्स पता है, एक एनिमल्स पता है ना, चार चीजें आपको पता है। बैक्टीरिया पता है आपको, फंजाई पता है, एक प्रोटिस्टा नहीं पता, प्रोटोजोआ पता होगा आपको, चलो कोई बात नहीं, नहीं पता तो आपने वैसे नाइन्थ क्लास में क्लासिफिकेशन आ जाता है एल ये बैक्टीरिया का, आपके पास प्रोटिस्टा, प्रोटिस्टा, फंजाई, हमने इसको पांच जगह पे डिवाइड कर रखा है, प्लांट्स और एनिमल्स। ये फाइव प्लेस पे हमने क्या कर रखा है, डिवाइड कर रखा है, पांच जगह है ये। ये आपके नाइन्थ क्लास में आती है, अगर आपको थोड़ा बहुत भी याद हो तो। नाइन्थ क्लास में हम ये चीज़ पढ़ते हैं कि ये कैसे डिवाइड कर रखे हैं सारे बैक्टीरिया इसमें, सारे यूनिसेल्युलर सिंगल सेल्ड यूकैरियोट्स, जैसे प्रोटोजोआ होता है, अमीबा होता है, वो सब इसमें आता है, सिंगल सेल्ड यूकैरियोट्स। इसमें बैक्टीरिया में है single celled prokaryotes, single celled prokaryotes, single celled eukaryotes. ये फंजाई है, ये भी यूकैरियोट्स है जो मल्टी सेल्यूलर है। ये प्लांट्स और एनिमल्स ये तो है ही मल्टी सेलुलर, सारे यूकैरियोट्स हैं, सारे यूकैरियोट्स है। ये ओवरव्यू दे रही हूँ मैं आपको, कोई बहुत ज़्यादा डिटेल में हमें पढ़ना नहीं है। तो ऐसे हमने एक तरीके से क्या हो रखा है बच्चों कि हमने पांच जगह क्लासीफाई कर रखा है, अलग अलग कैटेगरीज बना रखी है। बैक्टीरिया तो इधर जाएगा, अमीबा तो इधर जाएगा, फंजाई तो इधर जाएगी, प्लांट्स सारे एल्गी जितनी भी होती है, मोस जितनी भी होती है वो सब हम प्लांट्स में डाल दिए, एनिमल्स में सारे एनिमल्स डाल दिए शुरू से लेके एंड तक, इंसेक्ट भी उसी में डाल दिए, सब कुछ। तो ये डिवीजन कर रखे हैं अलग अलग पार्ट के। स्पोर फॉर्मेशन क्या होता है कि एक फंजाई का नाम है बच्चों राइजोपस, ये याद रखोगे। इसमें क्या होता है कि फंजाई ऐसे ग्रो कर रही है, फंजाई तो तुम देख सकते हो, ब्रेड सड़ा के देख लो, ये ऐसे ऐसे, ये ऐसे गुब्बारे जैसी, और इसमें ना छोटे छोटे स्पोर होते हैं, दाने होते हैं छोटे छोटे, ऐसे ऐसे दाने होते हैं। जैसे ही ये बना कब रहे होते हैं, अनफेवरेबल कंडीशंस में, जब इनको REPRODUCE करने का सीजन नहीं मिल रहा, उस टाइम को हम बोलते हैं अनफेवरेबल, जब ये REPRODUCE नहीं कर सकते, अनफेवरेबल कंडीशंस, उस टाइम पे ये स्पोर्स बनाएंगे। ये दो दाने हैं, इन्हीं को स्पोर्स बोल रहे हैं। पढ़ने को ये बहुत छोटी चीज़ है। जैसे अनफेवरेबल कंडीशन से ये स्पोर्स बना रहे हैं, जैसे ही फेवरेबल कंडीशंस आई फेवरेबल कंडीशंस, तब क्या हो जाएगा कि ये सारे बाहर निकल जाएंगे। दिख रहा है ना, ये ऐसे ओपन हो जाएगा, ये सारे स्पोर्स बाहर आ गए। ये मैं बना रही हूँ, ऐसे स्पोर्स बाहर आ जाएंगे, ऐसे स्पोर्स बाहर आ जाएंगे। ये है स्पोर फॉर्मेशन। जब ये स्पोर्स बाहर आएंगे ना, ये दाने क्या करेंगे, नई फंजाई ग्रो कर देंगे। जैसे ये दाने बाहर आए, इनसे एक नई फंजाई ग्रो हो गई, ये नई फंजाई ग्रो हो गई, ये कंडीशन। फिर इसमें स्पोर्स बनेंगे, ऐसे इसकी वैरायटी स्प्रेड होती रहती है। कैसे, एक फंजाई थी, वो धीरे धीरे उसने ग्रो किया, ग्रो करके उसके क्या हो गए, इसमें स्पोर्स आ गए। जैसे फेवरेबल कंडीशंस आई वो स्प्रेड आउट हो गई, बस्ट हो गई, बस्ट होने के बाद मतलब टूट गई उसकी वॉल और सारे स्पोर्स क्या हो गए, बाहर आ गए। अब उन स्पोर्स से नई फंजाई बनेगी, जो मैंने बनाई है ये नई फंजाई बनेगी, फिर इसमें स्पोर्स बनेंगे, फिर ये बाहर निकलेंगे, फिर नई फंजाई बनेगी। तो ऐसे ये फॉर्मेशन होती रहती है। देखो, Even in many simple multicellular organisms, specific reproductive parts can be identified. The thread-like structure that develop into the bread is activity. ये एक्टिविटी हमें पढ़ना नहीं है तो इसलिए हमें नहीं पढ़ना। Above are the hypha of the bread mold. जो आपको पता है ब्रेड में, आपने ब्रेड तो ऑब्वियसली सबने खाई है, ब्रेड को रख दो सड़ जाती है, उसमें जो फंजाई होती है उसको बोलते हैं ब्रेड मोल्ड। तो ये बच्चों एक नंबर का क्वेश्चन है, ब्रेड मोल्ड को हम बायोलॉजिकली क्या बोलते हैं, राइजोपस। ये पूरा नाम है ब्रेड मोल्ड, ये दो, दो नेम है, राइजोपस का एक और नाम है ब्रेड मोल्ड, कॉमन नेम बोलते हैं हम इसको, ठीक है। ये क्या करती है, ये ग्रो करेगी किसमें, ब्रेड में। देखो they are not reproduce parts, ये हाइफी होती है बच्चों, ये जो डंडी दिख रही है ना इसको हाइफी बोलते हैं। They are not reproductive part. On the other hand, the, they tiny lobes on a stick structure are involved in the reproduction. देखो मैंने ये टाइनी लॉब जैसी स्ट्रक्चर बन रही है, यही इसने बोली है, ये सारी लॉब जैसी स्ट्रक्चर्स बनी हुई हैं। द लॉब्स, ये important line, the lobes, lobes are sporangia which contain cells और स्पोर्स। इनके ये जो लॉब्स हैं इनके अंदर क्या है, स्पोरेंजिया। स्पोरेंजिया वो जगह है जहाँ पे स्पोर्स मिलेंगे। That can eventually develop into a new rhizopus individual, जो किसमें डेवलप हो जाते हैं, राइजोपस में। The spores are covered by a thick wall that protect them until they come into contact with another moist surface and can begin to grow. क्या बोल रहा है ये, आपकी ये थ्योरी क्या कह रही है कि मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स में क्या होता है कि एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर में ऐसे डेवलप होते हैं जिसको बोलते हैं हाइफी, उसके ऊपर एक गोल लॉब, जो इसमें ब्लॉब लॉब स्ट्रक्चर जो बोली है, this is the lobe structure. इस लॉब स्ट्रक्चर में स्पोरेंजिया होते हैं जिसके अंदर बनते हैं स्पोर्स।
स्पोरेंजिया इनसाइड इट। क्या बनेंगे इसके अंदर? स्पोर्स बनेंगे। और जो स्पोर्स बनेंगे वो डेवलप हो जाते हैं राइजोपस में इंडिविजुअली, नए राइजोपस में इंडिविजुअली क्या हो जाएंगे? Grow. The spores are covered by thick wall. जब तक ये स्पोर्स यहाँ पे हैं, सपोज जब तक ये नए डेवलप नहीं हुए, ये स्पोर्स थे यहाँ से निकले और ये यहाँ पे प्रेजेंट, इनके बाहर एक कोटिंग होती है, ये ऐसे है कि ये हार्म ना हो जाए। जब ये ग्रो कर जाएंगे तो ये हट जाएगी। वही फेवरेबल कंडीशंस देखो, देखो दे रखा है आपके। ये स्पोर्स फॉर्मेशन है राइजोपस में। राइजोपस में देखो ये हाइफी है, ये हाइफी है, मैं रेड पेन से दिखाती हूँ समझ में आएगा। ये हाइफी है, हाइफी है राइट, और यहाँ पे स्पोर्स है। ये स्पोर्स निकल गए इससे। ये स्पोर्स कब निकलेंगे? जब उसको फेवरेबल कंडीशंस मिल जाएगी, मतलब उसको मॉइस्चर मिल जाएगा। मॉइस्चर मिल गया तो वो ग्रो कर गया। ग्रो करने के बाद क्या हुआ, ये ग्रो कर गई। अब ये किस फॉर्म में निकलेंगे? प्रोटेक्शन के, मतलब ये ऐसे निकले हैं बाहर। और अब ये जब तक ऐसे रहेंगे, जब तक ये प्रोटेक्शन वाली वॉल है, ये वाली, ये वाली प्रोटेक्शन वॉल है इनकी, ये प्रोटेक्शन वॉल है, उसके बाद ये वापस से किस में जर्मिनेट हो जाएंगे? नए पोर्स में। ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है, मैं अपनी मर्जी से नहीं बता रही। ये हाइफी है जो स्टॉक है, ये स्पोरेंजिया है जिसके अंदर बन रहे हैं स्पोर्स। तो इतनी बात आपको समझ में आई। इसमें एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस भी थे, बट वो क्वेश्चंस हम कल करेंगे। तो लेकिन अभी मैंने तीन चीज़ें बताई हैं। पहली चीज़ वेजिटेटिव प्रोपगेशन, हमें बनाना अल्टीमेट प्लांट है। वेजिटेटिव प्रोपगेशन में हमने क्या किया, किसी भी प्लांट की स्टेम, लीफ, ब्रांच ले ली, उसको हमने सॉइल में रखा और प्लांट ग्रो करा दिया, जो जेनेटिकली सिमिलर होगा जो ओरिजिनल प्लांट था उसका। सेकंड में हमने देखा टिश्यू कल्चर। टिश्यू कल्चर में भी हमने छोटे-छोटे प्लांट्स बनाने हैं, लेकिन हमने क्या लिया कि किसी भी प्लांट का स्टेम, लीफ, रूट की एक थोड़ी सी सेल ले ली, उस सेल को हमने एक मीडियम में रखा, मीडियम वो जिसमें वो ग्रो कर सके, ठीक है। वो मीडियम दिया, मीडियम देते ही वो ग्रो कर गया। ग्रो करके उसने एक ग्रुप बना दिया सेल्स का बहुत सारा। उस ग्रुप को हमने क्या कराया, हॉर्मोन्स दिए। हार्मोन देने के बाद वो प्लांट ग्रो कर जाएगा और डिफ्रेंशिएट हो जाएगा। किस में डिफ्रेंशिएट हो जाएगा? अलग रूट, स्टेम, लीफ में छोटे-छोटे पौध बना देगा, जिसको हम बोलते हैं प्लांटलेट्स। वो प्लांटलेट्स को हम सॉइल में ट्रांसपोर्ट कर देते हैं और पूरे खेत में ट्रांसपोर्ट कर देते हैं, ग्रो कर जाता है। जैसे राइस करते हैं, राइस में इतना फ़र्क है कि राइस के लिए नेचुरली जो कंडीशंस है उसमें करवाते हैं, लेकिन अगर तुम आर्टिफिशियली किसी लैब में करा रहे हो तो हम उसको टिश्यू कल्चर बोल देते हैं। थर्ड आपके स्पोर फॉर्मेशन, फंजाई एक एल-, अ, फंजाई एक है जिसका नाम है ब्रेड मोल्ड, जो ब्रेड में डिजीज़ कॉज करती है, ब्रेड को ख़राब करती है।
राइजोपस जिसको बोलते हैं। राइजोपस में क्या होता है कि एक लंबी स्टिक होती है जिसको बोलते हैं हाइपी, जिसके ऊपर एक गोल सी स्ट्रक्चर होती है जिसको हम बोलते हैं स्पोरेंजिया, जिसके अंदर बनेंगे स्पोर्स। जब तक अनफेवरेबल कंडीशंस रहेगी उसमें स्पोर्स बनते रहेंगे, जैसे फेवरेबल कंडीशन आएगी वो बाहर आ गए, बाहर आके वो प्रोटेक्टिव लेयर में कवर रहेंगे जब तक वो नया क्या नहीं बना दे, नया सेल नहीं बना दे, नया राइजोपस ना बना दे। ठीक है, चलिए बच्चों, थैंक यू सो मच। कल हम पढ़ेंगे इसके क्वेश्चंस, एनसीईआरटी बेस्ड जिसमें क्वेश्चंस दे रखे हैं ना, चार पांच क्वेश्चन हो सके तो सॉल्व करके देखना, नहीं होंगे तो भी, हो गए तो भी बहुत अच्छी बात है। कल मैं उनको सॉल्व करवा दूंगी। तब तक के लिए आपको ये पढ़ के आना है यहाँ तक। कल हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन शुरू करेंगे, ठीक है। कौन सा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन लास्ट पार्ट है इस चैप्टर का, जिसमें प्लांट्स और एनिमल्स दोनों का दिया हुआ है। वो पढ़ के, वो पढ़ने के बाद हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद एनवायरमेंटल इश्यूज बचेगा एक, तो वो पढ़ लेंगे। थैंक यू सो मच बच्चों, कल मिलते हैं इसी टाइम पे नौ बजे।